नमस्कार बच्चों, नमो नमः। बच्चों, पहले वीडियो में आप वर्ण वर्णों के बारे में जान चुके हैं। अब हम शब्द, शब्दों के ज्ञान लेंगे। भाषा की सबसे छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं। आपने पहले वीडियो में सीख चुके हैं। वर्णों से ही शब्द बनते हैं। अब हम संस्कृत के शब्द कैसे होते हैं, अब हम इस वीडियो के द्वारा देखते हैं। तो चलो बच्चों, आपका दूसरा पाठ है शब्द ज्ञानम। शब्द ज्ञानम। बच्चों, संस्कृत में हिंदी के जैसे लिंग होते हैं और वचन होते हैं। हिंद में, हिंदी में लिंग दो प्रकार के होते हैं, लेकिन संस्कृत में लिंग तीन प्रकार के होते हैं, पुंलिंग, नपुंसकलिंग, स्त्रीलिंग। और वचन भी तीन प्रकार के होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। अब हम शब्द शब्द लिंगों के अनुसार शब्दों को वचनों में किस प्रकार लिखना है देखते हैं। चलो बच्चों, पहले हम पुंलिंग लिंग, लिंग में तीन प्रकार होते हैं, पुंलिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग। इनका परिभाषा लेते हैं। देखिए बच्चों, पुंलिंग जो शब्द पुरुष जाति का बोध यानी ज्ञान कराए अथवा बताए, इन शब्दों को पुंलिंग शब्द कहते हैं। जैसे उदाहरण देखिए बच्चों, बालकः, इसका अर्थ है बालक। दूसरा लिंग है स्त्रीलिंग। जो शब्द स्त्री जाति फीमेल का बोध यानी ज्ञान कराए अथवा बताए, उन शब्दों को स्त्रीलिंग शब्द कहते हैं। उदाहरण, संस्कृत में उदाहरण है बालिका, इसका अर्थ है हिंदी में भी बालिका ही। अब तीसरा लिंग है नपुंसकलिंग।
नपुंसकलिंग, जो शब्द न पुंलिंग और ना ही स्त्रीलिंग जाति का बोध कराए अथवा बताए, उन शब्दों को नपुंसकलिंग शब्द कहते हैं। उदाहरण, पुस्तकम। यहाँ पे आप देख रहे हैं ना बच्चों, पुस्तकम। हिंदी में क्या कहते हैं पुस्तकम को? पुस्तक। समझ में आ गया बच्चों? लिंग और उसके तीन प्रकार, पुंलिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग। पुरुष जाति का बोध कराए कराए अथवा बताए वो शब्द पुंलिंग के शब्द होते हैं। स्त्री जाति का बोध कराए अथवा बताए वो शब्द स्त्रीलिंग के शब्द होते हैं। जो शब्द पुंलिंग नहीं होते हैं या स्त्रीलिंग के जाति, स्त्री जाति के शब्द नहीं होते हैं, उन शब्दों को नपुंसकलिंग शब्द कहते हैं। समझ में आ गया ना बच्चों? अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए बच्चों, संस्कृत में भी वचन तीन है, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। एक वचन का परिभाषा देखिए बच्चों, जो शब्द एक संख्या का बोध यानी ज्ञान कराए अथवा बताए, वो शब्द एक वचन के शब्द होते हैं। मतलब इसमें सिर्फ एक ही, एक संख्या का ही बोध कराने वाले शब्दों को एक वचन कहते हैं। यहाँ पे देखिए बच्चों उदाहरण, बालकः, एक बालक। समझ में आया बच्चों? दूसरा वचन है द्विवचन। जो शब्द आप संस्कृत में द्विवचन आपने नया सुन रहे हैं, हिंदी में सिर्फ एक वचन और बहुवचन ही रहेगा, लेकिन संस्कृत में द्विवचन, जो शब्द दो संख्या का बोध कराए अथवा बताए, उन शब्द को द्विवचन शब्द कहते हैं। उदाहरण देखिए बच्चों, इसमें बालकौ, बालकौ का अर्थ है दो बालक। अब हम तीसरे वचन में जाएंगे, बहुवचन।
जो शब्द तीन या उससे अधिक संख्या का बोध कराए अथवा बताए, उन शब्द बहुवचन शब्द कहलाते हैं। जैसे बालकाहा, हिंदी में इसका अर्थ है बहुत सारे, अनेक बालक। समझ में आ गया बच्चों? वचन तीन प्रकार के होते हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। एक वचन जो शब्द एक संख्या का बोध कराने वाले शब्द एक वचन में एक वचन कहलाते हैं। जो शब्द दो संख्या का बोध कराने वाले शब्द द्विवचन में आते हैं। जो शब्द तीन या तीन से अधिक का बोध कराने वाले शब्द बहुवचन में आते हैं। अब देखिए बच्चों, यहाँ पे बालकः एक वचन, बालकौ द्विवचन, बालकाः बहुवचन में आएगा। समझ में आया बच्चों लिंग और वचन के बारे में? अब हम शब्दों में किस प्रकार प्रयोग करना है देखते हैं। यहाँ पे देखिए बच्चों, लिंग वचन की पहचान किस प्रकार करना है। अब यहाँ पे देखिए बच्चों, वचन तीन प्रकार के होते हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। लिंग तीन प्रकार के, पुंलिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग। अब यहाँ पे आपको लिंग कैसा पहचानना है, वचन में और लिंग में उन शब्दों को कैसा पहचानना है। देखिए बच्चों, शब्द के अंत में एक वचन पुंलिंग का बोध कराने वाले शब्दों के शब्द के अंत में, शब्दों के अंत में आहा आया समझो, वो पुंलिंग का शब्द है। आ स्त्रीलिंग शब्द है। माँ के नीचे हलंत आया समझो बच्चों, वो नपुंसकलिंग का एक वचन के शब्द है। समझ में आया बच्चों? अब हम द्विवचन के देखिए बच्चों, लिंग में औ शब्द के अंत में औ आया समझो बच्चों, वो पुंलिंग का द्विवचन का शब्द है। एक ही मात्रा आया समझो बच्चों, एक ही मात्रा, वो स्त्रीलिंग का द्विवचन।
नपुंसकलिंग में भी द्विवचन शब्दों को एक ही मात्रा ही आएगा। अब देखिए बच्चों, बहुवचन। बहुवचन में आहा का प्रयोग होता है। शब्द के अंत में आहा आएगा। स्त्रीलिंग में भी सेम इस प्रकार ही आएगा, आहा ही आएगा। नेक्स्ट, नपुंसकलिंग में आनी, आनी या आणी आएगा। अब देखिए उदाहरण देखिए बच्चों, यहाँ पे पुमलिंग शब्द है, आपने इससे पहले ही सीखा है, बालकः। यहाँ पे शब्द के अंत में आहा विसर्ग की आवाज आएगी। देखिए बच्चों, द्विवचन में शब्द, मूल शब्द को औ की मात्रा जोड़ना है आपको, औ, औ की मात्रा, बालकौ। बहुवचन में आहा, आ की मात्रा और विसर्ग दो भी जोड़ना है। यहाँ पे दिखा रही हूं मैं, देखिए बच्चों, आ की मात्रा और विसर्ग जोड़ना है। अब पुमलिंग का शब्द एक वचन में, द्विवचन में, बहुवचन में कैसा रहेगा? बालकः, बालकौ, बालकाः। अब हम स्त्रीलिंग देखते हैं। स्त्रीलिंग में उदाहरण है बालिका। Already same as it is आ की मात्रा रहेगी स्त्रीलिंग शब्दों में। आ की मात्रा के जो भी शब्द है वो सारे शब्द स्त्री बोध कराने वाले शब्द, स्त्रीलिंग के शब्द। समझ में आया बच्चों? अब यहाँ पे द्विवचन में एक ही मात्रा जोड़ना, आ की निकाल के एक ही मात्रा, बालिके बनेगा आपका शब्द, एक ही मात्रा लगाना है, बालिके। समझ में आया बच्चों? अब बहुवचन में, बहुवचन में आहा बालिका रहेगा, आप सिर्फ विसर्ग जोड़ना है, बालिकाः, बालिका, बालिके, बालिकाः। समझ में आया बच्चों? तीसरा लिंग है नपुंसकलिंग। नपुंसकलिंग में माँ के नीचे हलंत जोड़ना है, मूल शब्द को माँ के नीचे हलंत जोड़ना है। पुस्तक यहाँ पे मूल शब्द है, उसको प्लस म जोड़ना है, पुस्तकम।
द्विवचन में पुस्तक को ही एक एक ही मात्रा जोड़ना है। पुस्तके। बहुवचन में आनी जोड़ना है। पुस्तक मूल शब्द है, इसको आनी जोड़ना है। पुस्तकानी। समझ में आया बच्चों? फिर से एक बार देखिए, लिंग, पुमलिंग में शब्द के अंत में अह आएगा, तब आपका शब्द बालकः बनेगा। द्विवचन में औ की मात्रा जोड़ना है, आपका शब्द बालकौ बनेगा। बहुवचन में आहा जोड़ना है, बालकाहा बनेगा आपका शब्द। नेक्स्ट दूसरा लिंग है स्त्रीलिंग। स्त्रीलिंग में आ की मात्रा, शब्दों में आ की मात्रा आएगा, तब वो स्त्रीलिंग के शब्द होते हैं। यहाँ पे देखिए उदाहरण, बालिका, द्विवचन में बालिके, एक ही मात्रा जोड़ना है। बहुवचन में बालिकाः। अब तीसरा लिंग है नपुंसकलिंग। यहाँ पे मूल शब्द को माँ के नीचे हलंत जोड़ना है। पुस्तकम, पुस्तके, पुस्तकानी। समझ में आया बच्चों? लिंगों, लिंग और वचन की पहचान। अब चलो बच्चों, अब हम आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिए बच्चों, लिंग वचन एक वचन में किस प्रकार पहचानना है और बहुत सारे उदाहरण भी देखते हैं। लिंग, यहाँ पे एक वचन में पुमलिंग रहा समझो, आहा, स्त्रीलिंग आ की मात्रा, माँ के नीचे हलंत। अब पुमलिंग शब्द देखिए, बालकः शब्द के पीछे विसर्ग, आहा की ध्वनि आवाज़ आएगी। अब उदाहरण देखिए बच्चों, बहुत सारे वृक्षः, सूर्यः, चंद्रः, पुरुषः, बालः। अब स्त्रीलिंग में बालिका शब्द के पीछे आ की मात्रा, आ की ध्वनि, आ की आवाज़ आती है। बहुत सारे उदाहरण देखिए बच्चों, यहाँ पे देखिए बाला, आ की मात्रा आई है ना, इसलिए वो स्त्रीलिंग का शब्द। महिला, महिला स्त्रीलिंग शब्द। सरिता, आ की मात्रा, चटका आ की मात्रा, रोटिका आ की मात्रा ही है, इसलिए सारे स्त्रीलिंग शब्द है। समझ में आया बच्चों? नेक्स्ट तीसरा लिंग है नपुंसकलिंग। पुस्तकम शब्द के पीछे माँ और हलंत, माँ और हलंत। यहाँ पे माँ की ध्वनि, माँ की आवाज़ आएगी। समझ में आया बच्चों? घासम घासम, तृणम। घास मतलब तृण, तिनका हिंदी में। जलम, पानी। नेत्रम, आँख। चित्रम, चित्र। सबके सारे मूल शब्द के अंत में क्या आ रहा है? माँ के नीचे हलन, इसलिए ये सारे नपुंसकलिंग शब्द कहलाते हैं। तो चलो बच्चों, अब हम आगे देखते हैं। अब हम द्विवचन की पहचान करते हैं। द्विवचन में पुमलिंग का शब्द है समझो, औ की मात्रा। स्त्रीलिंग का शब्द है समझो, एक ही मात्रा जोड़ना चाहिए। नपुंसकलिंग शब्द रहा समझो, एक ही मात्रा ही जोड़ना चाहिए। अब देखिए पुमलिंग में बालकौ शब्द के पीछे औ की मात्रा। उदाहरण देखिए बच्चों, वृक्षौ दो वृक्ष, सूर्यौ दो सूर्य, चंद्रौ दो चंद्र, पुरुषौ दो मैन, दो पुरुष, बालौ दो बच्चे। अब स्त्रीलिंग के शब्द देखिए बच्चों, बालिके शब्द के पीछे एक ही मात्रा, एक ही मात्रा होती है। उदाहरण देखिए बच्चों, बाले, महिले, सरिते, चटके, रोटी के। बाले दो बालिका, महिले दो महिला, सरिते दो नदियाँ, चटके दो चिड़िया, रोटी के दो रोटियाँ। समझ में आया बच्चों? अब तीसरा है नपुंसकलिंग। नपुंसकलिंग में एक ही मात्रा आएगा, मूल शब्द को एक ही मात्रा आएगा। पुस्तक के, यहाँ पे देखिए शब्द के पीछे एक ही मात्रा। घासे दो घास, जले दो जल, लेकिन दो जल नहीं रहेगा, ठीक है बच्चों। नेत्रे दो आँख, चित्रे दो चित्र, फले दो फल। समझ में आया बच्चों? अब हम बहुवचन की पहचान करते हैं।
बहुवचन की पहचान देखिए बच्चों, लिंग। लिंग में कैसा रहेगा? शब्द के अंत में पुमलिंग शब्द रहा समझो, आहा की ध्वनि आएगी आवाज़। बहु स्त्रीलिंग में है समझो, स्त्रीलिंग में भी आहा की आवाज़ आएगी। नपुंसकलिंग शब्दों में बहुवचन को किस प्रकार पहचानना है? शब्द के अंत में आनी या आणी आएगा। समझ में आया बच्चों? अब देखिए, कुछ अन्य शब्दों को अब देखते हैं। पुमलिंग शब्द में बालकाः शब्द के पीछे आ की मात्रा और विसर्ग आहा की आवाज़ आएगी। अब देखिए, वृक्षाः, अनेक वृक्ष, अनेक पेड़। सूर्याः, अनेक सूर्य। चंद्राः, अनेक चंद्र। पुरुषाः, अनेक आदमी। बालाः, अनेक बच्चे। अब दूसरा लिंग है स्त्रीलिंग। यहाँ पे बालिकाः उदाहरण में शब्द के पीछे आ की मात्रा और विसर्ग आहा, मूल शब्द को आहा जोड़ना है, आहा की आवाज़ आएगी आपको। बालाः अनेक बालिकाएँ। महिलाः अनेक महिलाएँ। सरिताः अनेक नदियाँ। चटकाः अनेक चिड़िया। रोटिकाः अनेक रोटियाँ। अब तीसरा लिंग है नपुंसकलिंग। यहाँ पे उदाहरण देखिए बच्चों, पुस्तकानी शब्द के पीछे आ की व ई की मात्रा में न या अण आएगा। समझ में आया बच्चों? न और अण आएगा, छोटी ई की मात्रा। समझ में आया बच्चों? ई की मात्रा में न और अण, न और अण किन शब्दों में आएगा? अब देखिए यहाँ पे उदाहरण से पहचानिए आप। घासानी, यहाँ पे नी, न की आवाज़ आ रही है, आनी। दूसरा शब्द है जलानी, ना ही आ रहा है। अब यहाँ पे तीसरा शब्द देखिए बच्चों, नेत्राणी।
जिस शब्द में त्र, र, रा की आवाज़ या शा मूल शब्द में है समझो, तब आपको अणा जोड़ना है। नेत्राणी। अब देखिए त्रा में ता और र र है अंत में, इसलिए अणा अणा आएगा। समझ में आया बच्चों? अणा और ना कब लिखना है? अब चित्राणी चित्राणी, इसमें भी अणा आएगा, क्योंकि त्र त्र में र है, इसलिए अणा आएगा। समझ में आया बच्चों? अब लास्ट आखिरी शब्द है फलानी। इसमें र है, नहीं है, इसलिए ल है, इसलिए न ही लिखना है। समझ में आया बच्चों? लिंग और वचन किस प्रकार पहचानना है? लिंग और वचन को एक वचन में किस प्रकार लिखना है, द्विवचन में किस प्रकार लिखना है और बहुवचन में किस प्रकार लिखना है, आप समझ चुके हैं। ये सारे आप पांचवी कक्षा में ही सीख चुके हैं, है ना बच्चों? और अगले वीडियो में हम और ज़्यादा शब्द क्या क्या है पुमलिंग में, स्त्रीलिंग में और नपुंसकलिंग में और क्या शब्द है सीखते हैं। अब यहाँ पर ही हमारा इस वीडियो को समाप्त करते हैं। धन्यवाद बच्चों।